प्रेदोस्तो नमस्का स्वागत है आपका अपने कारेकंग भी अच्छ जूतिस में प्रेदोस्तो पिछले एपिसोड में मैंने आपसे बात की थी कि केतु अगर अश्टमस्तान में होगा तो किस पकार का फल देता है आज मैं बात करूँगा अगर केतु नमुम भाव में है तो किस पकार का फल देगा चर्चा में जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वस्त है अगर आपको हमारे कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कीजे लाइक कीजे वो अपने दोस्तों के भी सियर करना बिल्कुल भी न भूले तो आज चर्चा करेंगे केतु अगर नमुम भाव में है तो कैसा फल देगा केतु अगर नमुम भाव में होगा तो ग्यक्ति धार्मिक प्रिब्रतिका होगा साथ में उसके जो माता पिता हैं वो भी धर्म कर्म में रुची रखने वाले होगे लेकिन अगर केतु नमुम भाव में सुब प्रवाव में होगा तब अगर किये तु असुम प्रवाव में होगा तो जातक किये भाग्य की हानी होती है ऐसा जातक कोई भी काम करता है तो एंग टाइम पर यानि आखरी समय पर उसका काम रुक जाता है ऐसा व्यक्ति धार्मिक यात्राएं भी बहुत करता है धार्मिक यात्रा के साथ-साथ धर्म के कारे के लिए वो व्यक्ति बिदीस तक चले जाता है यानि धर्म का इतना कत्रता के साथ वो व्यक्ति पालन करता है लेकिन उसके लिए केतु जो है सुब प्रवाव में होना चाह सब ग्रहुं से दिश्टि होना चाहिए अगर इसमेगेट को लुमभाव में केत होने पर अगर गुरू से दिश्टि होता है तो एसा ब्यक्ति अगर सोने याने गूर्ड का अगर प्यापार करता है तो उसको भोत फाइदा होता है गुरु अगर से दिष्टि अगर केतु होता है तो व्यक्ति धार्वे की यात्रा ये तो करता करता है साथ में केतु जो है फिर अस्व फलों का जो है जो प्रभाव जो है वो कम करता है अगर गुरु की दिष्टि अगर केतु पर होगी और के तूब बलवान होगा उच्चका होगा और डिग्री वाइज बलावल में अख्या होगा तो वो जो है व्यक्ति जो है भाग्य की हानी कभी होनी नहीं देता है याने भाग्य से उसको बहुत ज़ादा बेनीफिट होता है उसने साथ-साथ वो व्यक्ति भाग्ति का कारे क करता है दान पुर्ण काम काम करता है परोब कारी होता है ता गरीबों की सायता करने वाला पाया जाता है आज के वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में फिर एक नहीं जानकारी के साथ आपके सामने प्रस्तोंगे तब तक के लिए बहुत-बहुत परणाम वीडियो को लिखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार.